हेलो है वेल्कम बैक टो माई चानल दजने ओफ अरेंजलो फरस्ट अपॉल मैं आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहती हूँ क्योंकि आपने मेरे वीडियो हाउ टो गेट सेलेकर जिन्द ग्रावसिन को बहुत अच्छा प्यार गिया है सभी ने बहुत कमेंट्स क करने की कोशिश की है अगर आपको कोई और डाउट्स होंगे तो आप बिल्कुल कमेंट कीजिए और मैं आपको हमेशा अंसर करोगी सो फर्स्ट अपॉल आपको टाइटल से समझ में ही आया होगा कि आज मेरा आज में आपको किस बारे में बताने वाली हूँ सो आज मुझे आज में आपको बताने वाली हूँ कि मेरा एक्स्क्रियंस कैसा रहा आदिते बेला में चे में काम करने के लिए सो हम कुछ पॉइंट में काम करेंगे जैसे कि फर्स्ट पॉइंट रहेगा सेफ्टी सो सेफ्टी बहुत बहुत इंपॉर्टन पैरामेटर है आदिते बेला के लिए वह अपने एंप्लोई की सेफ्टी के लिए पूरे-पूर ध्यान देते हैं मतलब किसी भी छोटी-बोट चीज़ें में अलगर्जी बना लगे करते हैं और प्रॉपर सेफ्टी वएसे ही वह सभी प्रोसीजर उनका होते रहता है मतलब सेफ्टी के मामले में आदिते बेला इस वी वेरई गुडूड एक सेफ्टी के साथा थी वो एक स्कॉंट्रैक्टर की सेप्टी जो थर्ड़ सब्सक्राइब के लिए भी सोचती है और उसी हिसाब से वह अपना जो फैक्टरी है सेप्टी रो नॉम्स की साब से चलाती है और उसमें कोई भी दूसरा शॉटकट अपनाने की वह कोशिश नहीं करती सो सेप्टी में आदित्य बीला बहुत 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 अच्छी है देन सेकंड पॉइंट है इंट्रास्ट्रकचर आपको जैसे पता है कि आदित्य बिला ग्रूप इस वेरी बीग और्गनाइजेशन सो उनका इंफ्रास्ट्रकचर भी बहुत अच्छा है एक एंप्लॉई के उनका बैठना, उनका जाना आना, convenience, फैक्टरी में सब चीजे जो है वो सब convenience सभी तरीके से उन्होंने एक employee के बारे में सूचा है और उसी तरीके से infrastructure भी डेवलब किया है जैसे कि आपको पता है roads वगला चाहिए, फैक्टरी के अंदर, बाहर, उसके बाद आपका seating position जो है उस सेट्टी के में में, infrastructure के मामले में आदित्य बिला बहुत अच्छी है इसके आप जान सकता है कि अगर आप एक company में काम कर रहे है और आपके head office में location वगर अच्छी रहती आप काम करने की इच्छा होती बट जबकि उनके factory locations में शायद आपको थुड़ा उच नीच दिख जा point बहुत अच्छा लगा कि मैंने एक मतलब मैं हमेशा से company में काम करती आई हूँ तो मुझे जो company के अंदर का infrastructure है वो एक like a head office जैसा लगा means aesthetically वो बहुत बहुत अच्छा था environment जिससे आपको एक positive feeling आती है काम करने की towards so infrastructure की मामने में भी आरे ते बिला बहुत अच्छी है then second आता है policies and the facilities so policies जो है तो आधित्य बेला की policies are very very different than the other of course जो government के norms है और rules है उसके हिसाब से उन्होंने policies दी है और policy एक बहुत बड़ा topic है जिसके मारे मैं मैं अलग से एक video बनाऊंगी अगर आपको चाहिए तो but policies are very good अगर एक एक में policy के बारे में बताना चाहती हूँ अगर accidentally आपको कुछ होता है inside the company और outside the company तो अधित्य बिल्ला ग्रूप आपके family को कुछ साहता कर सकती है उनकी ऐसी कुछ policies है जो कि मुझे एक यूनिक policy लगी क्योंकि most of the companies में ऐसा रहता है कि अगर आपको कंपनी के बाहर भी है चुट्टी पर है और ऐसा कुछ होता है तो तो भी आपको एक support दिया जाता है अधित्य बिल्ला के तरफ से सो ऐसे बहुत सी policies है जो एक company welfare के लिए important है उसके बाद जो facilities है company की वह एक job band के तरीके से यानि आपके designation के हिसाब से आपको मिलती मिलती जाती है वह जो सभी जगा होता है यहां पर अलग कुछ facilities है जो मैं आज यह वीडियो में आपको प्रिक्वेंसी मिलती रहे और आपको कोई भी प्रॉब्लम ना है sitting के लिए या कोई भी चीज के लिए आपको पता है कि नॉर्मल अगत थाली आप लेता है तो 50-60 रुपीज पर प्लेट इन अपको मिल जाएगी बट यहां पे 22 रुपे के आपको बनना है और बाकी जो भी अमाउंट रहेगा वह कमपनी पे करती है तो एकदम मिनिमम प्राइज में आप वहां पे खाना भी खा आप सकते हैं सो वह एक अच्छी असलिटे है जो अधित व में तो ब्लाइट की है फिर उसके बाद और यह जो छीज़ सभी सहता है अब्धाशी केtechno के सेहने मतलब फैबर के लिए चाप के लिए सबी सभी बाशे के लिए बद Влад और प्रोफेशनल ग्रोथ के बारे में अगर मैं बात करती हूं तो वहाँ पे ऐसे हैं कि आपको एक प्रोसिजर दिया गया है कि आपको यह स्टेप जाना आप करते हैं इक recognizing strategy appreeal strategies प्रोसीजर दिया गया है उसी प्रोसीजर में आपको काम करना है जैसे कि बहुत से चीजों में अभी जैसे में पर्चेस डेपार्टमेंट में हूँ तो मुझे फर्स्ट अपॉल उन्होंने बहुत से सेक्टर में इन्वाल किया मैं मिलता गया और में हर एक चीजों में इंवाल पोके वह समझती और अड़ाप्ट करती गई तो आपको यह बहुत अच्छा मिलेगा कि आपको हर एक चीजों में वह इन्वाल करेंगे वहां पर जो काम करने का तरीका है जो बहुत स्टैंडर्ड है और उस हिसाब से अगर आप किसी भी कंपनी में काम करते हो तो आपको कोई इस्यू नहीं आएगा जैसा मुझे लगता है कि बहुत सी कंपोनियों में हम सौट कट करके कुछ चीज़े समाल लेते हैं यह इतना प्रॉपर वे में नहीं करते हैं अगर वही चीज़े आप अभी से प्रॉपर वे से करेंगे तो आपकी जो एक स्टैंडर्ड ऑफ वर्किंग हो जाएगा वह कोई भी मैंच नहीं कर पाए दिल पाती है और बहुत कुछ सीखना भी वाकी है तो एक बहुत इंपोर्टन एस्पेक्ट है एक एंप्लॉई के लिए उसके बाद में बात करूंगी खुद का एक एकस्प्रियेंस कैसा रहा सो मेरा परस्नल एकस्प्रियेंस जो है वह बहुत बहुत अच्छा है मेरे छे म करती है वह कैसे हैं वह सब मैंने इन छे मेनों में सीखा है और वर्क प्रेशर की बात अगर मैं करती हूं क्योंकि हर एक एंप्लॉई के लिए वर्क प्रेशर और जो फैमिली लाइफ बैलन्स है वह बहुत इंपोर्टन है जैसे कि मेरा टाइमिंग है सुबह साड़े आठ मुझे कमपनी से कोई भी कॉल नहीं आता या फिर कोई भी इतना इमर्जंसी यह नहीं रहता कि मतलब घर पे तुम्हें काम करने की जरूरत पड़े इतना तो अभी तक मैंने नहीं किया है और वह सबसे रिलैक्सिंग ही कि आप एक बर घर पर आ जाते हो तो आपको काम करने कि जरूरत नहीं आप उधर ही पूरा कम्लिट करके आ सकते हो और आपको एक प्रेशर भी नहीं देते कि आपको करना ही है वह घर जाके तो वह एक अच्छी चीज मुझे लगी और अभी मेरे 6 मैंने कम्लिट हो गय है और मैं अब तक का एक्स्पिजिंस तो मेरा बहत आपके लिए मैं एक नया वीडियो ला रही हूँ जो हमने अभी रिसेंट्ली विएतनाम विजिट किया था हूँ तो उसके रिगार्डिंग में एक ट्राइवल चानल जो कि यह मेरा एक परसनल लाइफस्टाइल चानल है जिसमें मैं ट्राइवल रिलेटेड और अपने करि विएतनाम व्लाओ, थैंक यू